जय हिंद साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो दोस्तों हर रोज की तरह आज भी हम यहाँ पे nifty 50 की कंप्लीट एनालिसिस वीडियो लेके आए हैं जो कि कल के लिए होने वाली है। कल मीन्स हमारा जो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन होगा वो मंडे को होगा और मंडे के लिए nifty 50 की एनालिसिस है कि किस रेंज में nifty 50 रन करने वाली है। मंडे को हम आप सभी को सीधा चार्ट पे लेके आए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से हमने nifty 50 का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। बैकएंड में जाके मैंने तमाम सारी एनालिसिस भी कर ली है। एनालिसिस करने के बाद में यहाँ पे हम आप सभी को सिर्फ लेवल प्रोवाइड कराएंगे। देखिए हमने ये 30 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करके रखा है nifty 50 का। क्यों रखा है? क्योंकि मैं आप सभी को एक ट्रेंड लाइन के बारे में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ और लेवल्स क्या होने वाले हैं वो भी समझाऊंगा। लेकिन आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे यहाँ पे nifty एंड bank nifty के एनालिसिस वीडियो आप सभी को मैं प्रोवाइड कराने का प्रयास करता हूँ और जिनकी एक्यूरेसी 90+% होती है। 90+% एक्यूरेसी के साथ आप सभी को लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ और जो रेंज प्रोवाइड करा देता हूँ सेम उसी रेंज में मार्केट रहती है। अगर नए हैं तो आप चैनल पर विजिट कीजिए, प्रीवियस वीडियो हमारी देखिए Nifty and bank Nifty analysis की, उसके बाद आप मार्केट के मोमेंटम को देखिए। अगर उसी मोमेंट में मार्केट रही है तो ज़रूर हमारे साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा या फिर आप हमारे साथ थोड़ा टाइम दें हमें थोड़ा सा और चैनल को सब्सक्राइब करें, एक दो दिन ऑब्जर्व करें, कुल मिला के पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। तो यहाँ पे हम आप सभी को ये जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हुई है तो इसका मतलब डाउन ट्रेंड है। हालांकि डाउन ट्रेंड तो यहाँ से ही आ रहा था, डाउन ट्रेंड निरंतर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा था, लेकिन ये जो ट्रेंड लाइन है ये बहुत स्ट्रांग ट्रेंड लाइन थी, हमने लगा के रखी थी। आप सभी को थोड़ा सा चार्ट को छोटा करता हूँ और आप सभी को दिखाने का प्रयास करता हूँ कि यहाँ से ये ट्रेंड लाइन बन के आ रही थी। तो कुल मिला के ये देखिए हमने यहाँ से ये ट्रेंड लाइन लगा के रखी थी। अब ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे हमारी टच हुई थी। टच होने के बाद में यहाँ से अगर पलटती मार्केट ऊपर की तरफ अगर तो जाती ऊपर की ओर, मतलब यहीं से सी की पोजीशन, मतलब यहीं से अगर ये हाई मार देती तो ये ऊपर की तरफ चली जाती, मतलब ये ट्रेंड लाइन रिटेस्ट करने आई थी, रिटेस्ट करके ऊपर चली जाती। लेकिन हुआ क्या हुआ, यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा ब्रेकडाउन हो गई ये वाली ट्रेंड लाइन और उसके बाद में एक जो यहाँ पे लेवल था, जो मेजर सपोर्ट पॉइंट था, यहाँ पे स्ट्रांग सपोर्ट पॉइंट था 17,960 का जो सपोर्ट लेवल था वो भी यहाँ पे ब्रेकडाउन हो गया। अब ये न्यूज़ का इफेक्ट है या फिर टेक्निकल एनालिसिस है, कुछ भी कहा नहीं जा सकता, क्योंकि न्यूज़ भी जो है काफ़ी चल रही है। आप सभी के बीच देख रहे हैं कि मार्केट निरंतर डाउन ट्रेंड में है, वैश्विक महामारी के जो आसार दिख रहे हैं यहाँ पे आप सभी को, तो उसका भी ये इफेक्ट जरूर होता है। लेकिन कहीं ना कहीं टेक्निकल एनालिसिस हमारी क्या कहती है, टेक्निकल एनालिसिस के साथ साथ जो हमारा टेक्निकल व्यू है यहाँ पे हम देख लेते हैं। जैसे मैं ट्रेंड बेस्ड फिब एक्सटेंशन का टूल लेता हूँ, मान के चलो यहाँ से, और मैं आपको यहाँ पे थोड़ी चीज़ दिखाना चाहता हूँ। जैसे मार्केट ने गिरावट कहाँ से स्टार्ट की थी, थोड़ा सा आप अगर फुल HD पे देखेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा, अदरवाइज चार्ट को हम अगर बड़ा करेंगे तो यहाँ पे कैंडल्स छूट जाएंगी। फिलहाल यहाँ पे हम 1 आवर का चार्ट कर लेते हैं ताकि आप सभी के समझ में थोड़ा सा आ जाए। 1 आवर का चार्ट कर लेते हैं ताकि आप सभी के ये कैंडल्स भी थोड़ा सा समझ में आए। आप सभी भी यहाँ पे 75 मिनट कर लेते हैं, 75 मिनट पे मैंने कर लिया। आप चार्ट को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। अपने चार्ट पर भी ये टूल लगा सकते हैं, देख सकते हैं और समझ सकते हैं। ठीक है, लर्निंग करते रहिए। यहाँ पे चीज़ों को जो हम बता रहे हैं वो अपने चार्ट पर भी देख सकते हैं। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है, सिस्टम नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, तो ये चीज़ अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अब मैं लेता हूँ ट्रेंड बेस्ड फिब एक्सटेंशन, जो कि मैं ज़्यादातर यूज करता हूँ, कई बार यूज करता हूँ। तो यहाँ से मार्केट गिरना स्टार्ट हुई थी और ये लो बनाने के बाद में फिर हाई बनाई थी। अब हम इस प्रकार से यहाँ पे ये लगा लेते हैं, पुट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या देखने को मिला है। हमने कई बार आप सभी को बताया है, जो रेगुलर व्यूअर्स हैं शायद जानते होंगे ये चीज़, कि अगर 100% को अगर ब्रेकडाउन दे देती है मार्केट तो फिर नेक्स्ट मतलब मार्केट का मूवमेंट पलट जाता है और ये जो परसेंटेज होते हैं इनको फॉलो करने लगती है मार्केट, कोई भी हो, चाहे स्टॉक हो या फिर कुछ भी हो। तो कुल मिला के यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ था 100% और उसके बाद में टारगेट जो था 17,830 का, ये कितने शार्प तरीके से यहाँ पे हिट होता हुआ दिखा है आपको। ठीक है, मात्र एक ही दिन में यहाँ पे आपको ये टारगेट हिट होता हुआ दिखा है। तो टेक्निकल टूल्स एंड इंडिकेटर्स जो होते हैं वो काफ़ी मददगार होते हैं और काफ़ी कुल मिला के हेल्प करते हैं टेक्निकल एनालिसिस में। तो यहाँ पे देखिए हमने ऑलरेडी बैकएंड में जाके तमाम सारी एनालिसिस कर ली है, सिर्फ यहाँ पे आप सभी को लेवल्स समझाना है। कुल मिला के यहाँ पे हम देख सकते हैं कि मार्केट का जो सपोर्ट लेवल था वो ये वाला था, लास्ट सपोर्ट लेवल जो अभी तक था 17,960 का। जी आप नोट कर सकते हैं आप सभी लोग कि अगर कल को मार्केट गैप अप हो जाती है, अगर कल को मार्केट गैप अप हो जाती है तो यहाँ 800 पे है, 100 पॉइंट्स ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर की तरफ जा सकती है। गैप अप या गैप डाउन या फ्लैट कुछ भी हो, स्ट्रेटजी बना के रखिए कि अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन हो जाती है तो ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर जाने लगती है, तो 17,960 तक जा सकती है ये वाला लेवल। इसको टच करने के बाद में फिर से ये नीचे की तरफ आएगी तो कहाँ तक आएगी, चीज़ों को समझिएगा, नहीं समझ में आता है दो बार तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा, ज़रूर आप सभी के समझ में आएगा। और चैनल को मिस मत कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये सारी चीज़ें आपको करनी है, तभी मुझे जो है मोटिवेशन मिलेगा और मैं आप सभी के लिए इससे भी ज़्यादा तगड़े एनालिसिस लेके आऊँगा। और मैं वादा करता हूँ कि आप सभी को मैं सिखा के जाऊँगा जितनी भी चीज़ें जानता हूँ मैं।
ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये यहाँ से रिटेस्ट करके वापस आने लगी तो ये 17,600 का लेवल आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगा। ये जो कि मैंने यहाँ पे लगा के रखा है, आप नोट कर सकते हैं इस लेवल को। आप अपने चार्ट पर लाइन भी हॉरिजॉन्टल लाइन के माध्यम से भी ड्रा कर सकते हैं, लेवल आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। यहाँ पे मतलब 17,960 से जो रेंज बन रही है नीचे की तरफ वो है 17,600 की। और एक चीज़ ये रेंज नोट करने के बाद में एक चीज़ हम यहाँ पे आप सभी को और बता देना चाहते हैं। ये रेंज आप सभी लोग नोट कर लीजिए, मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ इस रेंज को। अब थोड़ा सा चार्ट को ऊपर बढ़ाता हूँ और एक चीज़ यहाँ पे और बताना चाहता हूँ। वो कौन सी चीज़ है? वो ये है कि अगर कल को भारी गैप डाउन हो जाता है और 17,600 के लेवल को भी ब्रेक कर देता है या फिर इस लेवल के आसपास में ओपनिंग कराता है, तो जब तक इसके ऊपर है तब तक हम थोड़ा सा वेट करेंगे। हो सकता है कि ये ऊपर की तरफ जाए, 17,960 को टच करने के लिए जाए। लेकिन अगर इस लेवल को ब्रेक कर देती है या फिर डाउन में ही ओपनिंग कराती है तो आपके लिए नेक्स्ट जो सपोर्ट लेवल होगा या फिर नेक्स्ट टारगेट होगा वो होगा 17,200 का। 17,200 का ये लेवल होगा, नोट कर लीजिएगा। मतलब 400 पॉइंट का नीचे की तरफ मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है, इसमें सी की पोजीशन खतरे से खाली नहीं है। मैं इस वीडियो में आप सभी को बताया दे रहा हूँ। फिर भी आप सभी लोग अपनी एनालिसिस करें, चूंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ। डिस्क्लेमर आप सभी को सबसे पहले मिल गया होगा, उम्मीद है डिस्क्लेमर आप सभी लोगों ने रीड कर लिया होगा। फिर भी मैं बता दूं एक बार कि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं और आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र भी नहीं हूं, लेकिन यहाँ पे मैं एनालिसिस करता हूँ, वो हमारा व्यू होता है। तो ये हमारे सपोर्ट रेजिस्टेंस प्राइस एक्शन को फॉलो करने के साथ साथ मैं यहाँ पे आप सभी को रेंज प्रोवाइड कराता हूँ। तो 17,600 यानी 17,600 से लेकर के 600 से लेकर ये रेंज निकल के आ रही है 17,200 की रेंज। अगर इसके नीचे जाती है तो ये लास्ट सपोर्ट है हमारा 17,000 का। इसके नीचे फिलहाल कल के ट्रेडिंग सेशन में उम्मीद नहीं है कि जाए। अब वो अगर पलट ही जाती है बहुत गहरे तरीके से तो फिर हम आप सभी को टेलीग्राम चैनल के माध्यम से अपडेट कराएंगे। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वेरी मोस्ट हो जाता है आप सभी के लिए अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं, चूंकि हम ऑप्शन बायर हैं, यहाँ पे अप साइड की और डाउन साइड की दोनों रेंजेस प्रोवाइड कराना हमारा फर्ज है, क्योंकि जिस रेंज में आपको मार्केट में प्रॉफिट मिलना दिखे उस रेंज में आप सभी लोग प्रॉफिट करें, ये हमारा उद्देश्य है। तो यहाँ पे जो कि उम्मीद नहीं है कि 17,960 के लेवल को आप क्रॉस कर पाएगी, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग सपोर्ट था 17,960, इसको ब्रेक कर दी है। अगर इन केस गैप अप हो जाती है, इसके ऊपर हो जाती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस ट्रेंड लाइन के पास आएगी, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन भी मैं बहुत दिन से फॉलो कर रहा हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा इस ट्रेंड लाइन के आसपास आएगी और उसके बाद फिर से नीचे की तरफ जाएगी। फिलहाल मंडे को यही होने वाला है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा, ठीक है। ये लिख लीजिएगा, 90+% एक्यूरेसी मैं बरकरार रखता हूँ और वो बरकरार रहेगी हमेशा।
चाहे तो प्रूफ के तौर पे हमारी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजी से रिलेटेड बहुत सारा लर्निंग मटेरियल मिल जाएगा आप सभी को, तो फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, उसे आप सभी लोग देख ज़रूर लीजिएगा। वो ऑप्शन ट्रेडिंग जो स्ट्रेटजीज हैं, कई सारी वहाँ पे लर्निंग चीज़ें आप सभी को मिल जाएंगी, अगर आप बिगनर हैं या फिर एडवांस लेवल पर ट्रेडिंग करते हैं फिर भी। तो यहाँ पे अगर 17,960 जब भी जाएगी, अगर कल नहीं जाती है तो जब भी अगर जाती है तो ये इस ट्रेंड लाइन को टच करके नीचे आएगी, यानी कि 18,200, 18,200 का ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लेवल दिखेगा। उसके बाद में फिर से नीचे की तरफ आएगी मार्केट। ये हमारा व्यू है, ठीक है। मंडे को कैसा क्या मोमेंटम होता है ये तो मंडे की मार्केट ही बताएगी। हमारी जो एनालिसिस थी वो मैंने बता दिया है, और एनालिसिस हमारी कितने एक्यूरेट रहती है जो रेगुलर व्यूअर्स हैं वो सभी लोग जानते होंगे। उम्मीद है ये लेवल्स आप सभी के समझ में आए होंगे। जितना भी आसान बना सका हूँ सब आसान बनाने का हमने प्रयास किया है, और लेवल्स को समझाने का हमने प्रयास किया है। और इसी के साथ साथ हम आप सभी को ये ट्रेंड बेस्ड फिब एक्सटेंशन जो है, या फिर फिब रिट्रेसमेंट है, या फिर और तमाम सारी स्ट्रेटजीज हैं, वो सभी चीज़ें मैंने कवर करने का प्रयास किया है। अगर आप मार्केट की ABCD भी नहीं जानते हैं तो मार्केट ऑल इन वन जो कोर्स है, जो कि हमारे मोबाइल ऐप पे अवेलेबल है, उसे आप जाके देख सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन अगर प्ले स्टोर में आप डालते हैं तो आ जाएगा Chhota trader mobile app. Otherwise link भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और आईफोन में भी आप उसे इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है ऑलरेडी। फिर भी कोई डाउट होता है कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, इंस्टाग्राम के माध्यम से डायरेक्ट आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं स्वयं देखता हूं। और मुझे ट्विटर पर फॉलो कर लीजिए अगर आप ट्विटर चलाते हैं तो, क्योंकि वहां पे मैं चार्ट्स वगैरह अपडेट किया करता हूं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आप सभी लोगों ने लाइक कर दिया होगा, पसंद आया होगा ज़रूर, आप सभी के समझ में भी आया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, एक नई स्ट्रेटजी वीडियो को लेके आ रहे हैं हम कल मॉर्निंग में, वो वीडियो देखना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल के एक स्ट्रेटजी वीडियो में, लर्निंग वीडियो में, ट्रेनिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye all of you.